हाई फ्रेंज आज हम बनाने वाले है एक बहुत ही रिफ्रेशिंग समर स्पेशिल मेडिटेरेनियन वाटरमेलिन सालेड इसके लिए हमें जो इंग्रीडियन्स चाहिए वो है स्लाइस्ट ककडी, स्लाइस्ट प्यास, वाटरमेलिन के पीसिस कर के लिए है वन टी स्पून नीम्बू का रस, वन टेबल स्पून एक्स्ट्र वोर्जिन ओलिव ओल, मिंट और बेजिल को हम लोग ने फ्रेशली कट करके लिया है फिर ब्लैक पेपर पाउडर, काला नमक, साधा नमक दोनो, हनी, रेड चिली फ्लेक्स, ओरेग्यानो, फेटा चीज, अगर आपके महां फ्रेश फेटा चीज नहीं होगा तो आप लोग पनीर भी यूज़ कर सकते हैं, रोस्टेड आलमंड रोस्टेड अक्रोड, आलमंड अक्रोड को हमने माइक्रोवेव में थोड़ी देर रोस्ट करके फिर उसकी पीसिस करके लिए हैं, तो हम शुरू करते हैं, पहले हम लोग ड्रेसिंग बना के लेंगे, जिसके लिए मैं नीम्बू का रस, ओलिव ओईल, बेजिल और मिंट, ब्लैक पेपर पाउडर, पाला नमक, साधा नमक दोनो, हनी, रेड़ चिली फ्लेक्स, और एग्यानो, इसे मैं अच्छे से मिक्स करके लोगी, यह एग्जीव होने के बाद हम लोग इसमें वेजिटबल्स आइड करेंगे, ककड़ी, प्याज, और वाटर मेलन भी, इसमें टॉस करके लेंगे, अभी यहाँ पर सर्विंग के लिए, मैंने फ्रेश लेटिव लिए है, लेटिव स्लीव लिए है, तो मैं यह सालेड इसमें निकालूगी, और इसे उपर से गार्निश करेंगे, फेटा चीज, आलमेंड और अख्रोट से, तो यह हमारा सालेड रेडी है, तो आप भी से ट्राइ कीजिए, और कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, तैंक्यू, बाई,